के तो हम भी हैं साहब। यूपी तो बहुत इम्पोर्टेंट जिस आदमी ने इतनी बड़ी बिल्डिंग बनाई उसके साथ कितना बड़ा
निसंदेह।
चलिए, ये प्यारी सी चर्चा और ये तमाम चीज़ों को जानकारी आगे बढ़ाने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में राजेंद्र देव जी आ चुके हैं, अब वो संभालेंगे ये मोर्चा।
अत्याचार किया।
दर्शकों के लिए ये लगातार महा कवरेज हमारी जारी है। किसी भी तस्वीर, किसी भी पहलू, किसी भी एंगल को आप मिस नहीं करेंगे अगर आप बने रहेंगे ABP Ganga के साथ। राजेंद्र देव जी।
धन्यवाद स्नेहलता। तो ये तस्वीरें जहन में छप रही हैं जो इस वक्त हमारे दर्शक देख रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप और उनकी पत्नी मेलानिया इस वक्त ताजमहल का दीदार कर रहे हैं और वो भी अनुभूति, वो भी एहसास बटोर रहे हैं यहाँ पर। ये एक ऐसी तस्वीर जो आगे आने वाले वक्त में भी याद की जाएगी। कमर आगा साहब, अमेरिकी राष्ट्रपति जब भारत आते रहे हैं तो एक चीज़ सर हमने देखी है, बहुत शिद्दत से महसूस की है और दोपहर में मैं और राहुल जी बात भी कर रहे थे कि डिप्लोमेसी के साथ साथ वो बड़ा पर्सनल टच होता है उसमें एक।
हाँ देखिए, डिप्लोमेसी को बहुत फ़ायदा मिलता है अगर पर्सनल टच हो।
जी।
प्रधानमंत्री मोदी जी में ये आर्ट बहुत है कि वो में लोगों को इकट्ठा किया, एड्रेस किया।
हम्म।
यहाँ पे भी ट्रंप साहब आए तो उनको पब्लिक में ले जाना, तो वो एक रिश्ता उनका बना रहता है पब्लिक के साथ भी, एक संवाद कह लीजिए या जो भी कह लीजिए, उनको एड्रेस करना।
हम्म। जी।
और दूसरे राजनयिक से या जो भी लीडर्स होते हैं, बड़े ग्लोबल लीडर हैं, उनके सबसे पुतिन से भी उनके बहुत अच्छे टर्म्स हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
और उन्हीं ने पर्सनल लेवल पे जी जिनपिंग जो चाइना के प्रेसिडेंट हैं उनसे भी उनके बहुत अच्छे संबंध हैं, बहुत शिंजो आबे से बहुत अच्छे उनके संबंध हैं।
हम्म।
जो जो लोग काफ़ी समय से राजनीति में, दूसरी तरफ अरबों से उन्हीं ने अपने पर्सनल बहुत अच्छे, नेतन्याहू से भी उन्हीं ने बहुत अच्छे पर्सनल लेवल पर रिलेशन बनाए।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
तो ये मैं तो ये नहीं कहूँगा कि इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, लेकिन ये कि इससे बातचीत और बहुत से मसलों को हल करने में मदद मिलती है। वहाँ पे आश्रम में जाके साबरमती में मोदी जी को दिया गया।
तो धन्यवाद मोदी जी को भी बोल रहे हैं।
अलग अलग जगहों पे, मतलब
हम्म, हम्म। हेड ऑफ स्टेट का जो पर्सनल रिलेशनशिप होता है दूसरे हेड ऑफ स्टेट के साथ, वो केमिस्ट्री बड़ा काउंट करती है जब कोई नेगोशिएशन होता है।
देखिए, दो एक चीज़, जो रिलेशनशिप होते हैं वो हित पे बेस करते हैं, इंटरेस्ट, नेशनल इंटरेस्ट।
हम्म।
हमारा नेशनल इंटरेस्ट क्या है, उनका नेशनल इंटरेस्ट क्या है। इनका जब कन्वर्जेंस होता है, जहाँ पे मिलते हैं वहाँ पे तो फ़ायदा हो जाता है।
जी।
छोटी मोटी चीज़ें जो बीच बीच की होती हैं वो सॉर्ट आउट रिलेशनशिप के बदले में हो जाती है। और अगर पर्सनल रिलेशनशिप होते हैं तो बिगड़ने नहीं पाता ज़्यादा रिश्ते, आसानी से आगे बढ़ते हैं।
हम्म, हम्म,
हम सोचते हैं हमारा अमेरिकन्स जो हैं हमें ये देखते हैं कि भाई ट्रंप
हम्म।
आगा सर, आगा सर मैं बीच में टोकना चाहूँगा।
साहब बार बार कहते हैं।
जी जी बताइए।
हाँ, जैसे आपने कहा कि personal relationship head of states के बीच में बहुत काम आती हैं। हालांकि मुझे नहीं लगता ऐसा आता हो, क्योंकि पहले भी मोदी जी के जितने अच्छे रिलेशंस रहे हैं।